ओम शांति। ये प्यारे बाप दादा के अव्यक्त रूप से चले हुए महावाक्यों का रिवाइज्ड कोर्स है। मुरली की ओरिजिनल डेट है 25 अक्टूबर 2002। aajkimurli का सार है ब्राह्मण जीवन का आधार प्योरिटी की रॉयल्टी। आधार का महत्व मालूम है ना? अगर आधार ना हो तो सारी इमारत हिल जाती है। तो ब्राह्मण जीवन का आधार क्या है? प्योरिटी की रॉयल्टी। आज स्नेह का सागर अपने स्नेही बच्चों को देख रहे हैं। हर बच्चे का बाबा से प्यार है, हर बच्चा स्नेही है और बाप स्नेह के सागर। चारों ओर के स्नेही बच्चे रूहानी सूक्ष्म डोरी में बंधे हुए अपने स्वीट होम में पहुंच गए हैं, है ना। बाबा स्वीट होम में सबको देख रहे हैं और सभी स्नेह की डोर से वहाँ इमर्ज हो गए हैं। जैसे बच्चे स्नेह से खिंचकर पहुंच गए हैं, वैसे बाप भी बच्चों के स्नेह की डोर में बंधा हुआ बच्चों के सम्मुख पहुंच गए हैं। बाबा कहते हैं ना, बच्चे ऐसे जादूगर हैं जो ऊंचे ते ऊंचे बाप को भी स्नेह की डोर में बांध लेते हैं। बाप दादा देख रहे हैं कि चारों ओर के बच्चे भी दूर बैठे भी स्नेह में समाये हुए हैं। सम्मुख के बच्चों को भी देख रहे हैं और दूर बैठे हुए बच्चों को भी देख देख हर्षित हो रहे हैं। चाहे कोई बच्चा समूह समीप हो, सम्मुख हो या दूर हो, हर एक बच्चा बाबा के बिल्कुल सम्मुख इमर्ज रूप में बाबा देखकर हर्षित हो रहे हैं। सभी इमर्ज हो गए बाबा के सम्मुख। बाबा के बाबा के लिए जो दिल में प्यार है, उस प्यार की डोर से बच्चे बाबा के बिल्कुल सम्मुख इमर्ज हो जाते हैं।
ये रूहानी अविनाशी स्नेह, परमात्म स्नेह, आत्मिक स्नेह सारे कल्प में अभी अनुभव कर रहे हो। सारे कल्प में ऐसा स्नेह है ना, जिस्मानी स्नेह, विकारी स्नेह <laughs> वो तो सब अनुभव करते, पर रूहानी स्नेह, परमात्म स्नेह, आत्मिक स्नेह ये सारे कल्प में एक ही बार अनुभव करते हैं। बाप दादा हर एक बच्चे की पवित्रता की रॉयल्टी देख रहे हैं, क्योंकि बच्चों का बाबा के लिए स्नेह है ये तो ठीक है, लेकिन उस स्नेह में शक्ति भी कैसे भरती है? प्योरिटी से। तो इसलिए बाबा सबसे पहले क्या चेक कर रहे हैं? पवित्रता की रॉयल्टी कितनी है। ब्राह्मण जीवन की रॉयल्टी है ही प्योरिटी। ब्राह्मण जीवन ऊंच ते ऊंच है ना, तो ब्राह्मण जीवन में उच्चता क्या है, रॉयल्टी क्या है? पवित्रता की रॉयल्टी है। तो हर एक बच्चे के सिर पर रूहानी रॉयल्टी की निशानी, प्योरिटी की लाइट का ताज देख रहे हैं। सब अपना ताज है ना, ताज की अवेयरनेस में बैठे कि कैसे प्योरिटी की लाइट का ताज हर ब्राह्मण के सर पर चमक रहा है। आप सभी भी अपने प्योरिटी का ताज, रूहानी रॉयल्टी का ताज देख रहे हो, पीछे वाले भी देख रहे हो। कितनी शोभनीक ताज थारी सभा है, है ना। बाबा जहाँ से देख रहे हैं हर ब्राह्मण की प्योरिटी की रॉयल्टी का ताज दिखाई दे रहा है। तो कैसी है सभा, कितनी ताजधारी ब्राह्मणों की सभा कितनी शोभनीक है, है ना पांडव? ताज चमक रहा है ना। ऐसी सभा देख रहे हो ना, सभी बाबा जो देख रहे हैं वही देख रहे हैं ना, क्योंकि बाबा ने हमें दिव्य नेत्र दिया है। तो जिस दिव्य नेत्र से बाबा हर एक बच्चे की प्योरिटी का ताज देख रहे हैं, उसी नेत्र से हम बच्चे भी सभा को देख रहे हैं। कुमारियाँ ताजधारी कुमारियाँ हो ना। बाप दादा देख रहे हैं कि बच्चों की रॉयल फैमिली कितनी श्रेष्ठ है, है ना। बैठे तो संगम युग पर है, लेकिन क्या नज़र आ रहा है? पूरी रॉयल फैमिली नज़र आ रही है।
किसकी रॉयल फैमिली? बच्चों की रॉयल फैमिली। कितनी श्रेष्ठ है। अपने अनादि रॉयल्टी को याद करो। जब आप आत्माएं परम धाम में भी रहती हो तो आत्मा रूप में भी आपकी रूहानी रॉयल्टी विशेष है। बाबा कहते हैं रॉयल्टी सारे कल्प में हम बच्चों का कि जैसे रियलिटी रहती। जब हम अनादि स्वरूप में परमधाम में भी हैं तो भी अपनी रॉयल्टी को याद करो, कैसे चमक, कैसे फलक है मुझ आत्मा में। सर्व आत्माएं भी लाइट रूप में हैं, लेकिन आपकी चमक सर्व आत्माओं में श्रेष्ठ है। याद आ रहा है परमधाम, सबको भी देख रहे हैं और अपनी विशेष चमक को भी देख रहे हैं। अनादिकाल से आपकी झलक फलक न्यारी है। अनादिकाल माना जब हम परम धाम में आत्मा स्वरूप में हैं, तब से ही लेकर हमारी झलक फलक सबसे न्यारी है। जैसे आकाश में देखा होगा सितारे सभी चमकते हैं, सब लाइट ही है, लेकिन सर्व सितारों में भी कोई विशेष सितारों की चमक न्यारी और प्यारी होती है। ऐसे ही सर्व आत्माओं के बीच आप आत्माओं की चमक, रूहानी रॉयल्टी प्योरिटी की चमक न्यारी है। और चमक किसकी है? रूहानी रॉयल्टी की, प्योरिटी की न्यारी चमक है। याद आ रहा है ना? फिर बाबा कहते फिर आदि काल में आओ, आदि काल को याद करो। तो आदि काल में भी देवता स्वरूप में रूहानी रॉयल्टी की पर्सनालिटी कितनी विशेष रही। अनादिकाल की झलक फलक याद की, अब आदिकाल में देव स्वरूप में रूहानी रॉयल्टी की पर्सनालिटी कैसे विशेष रही है ना। वैसे तो रॉयल्टी हाइनेस को भी कहा जाता, जब से द्वापर युग होता तो भी रॉयल्टी को हिज हाइनेस हर हाइनेस कहते, लेकिन जब हम सतयुग में हैं तो हम हिज होलीनेस हर होलीनेस वाली रॉयल्टी है, प्योरिटी की रॉयल्टी है। सारे कल्प में देवताई स्वरूप की रॉयल्टी और किसी की रही है, है ना। रॉयल्टी तो बहुत रहे हैं अभी तक भी, एलिजाबेथ रानी के साथ है ना रॉयल्टी कहें तो समाप्त हुई, लेकिन अभी तक भी रॉयल्टी रही। लेकिन बाबा कहते हैं जैसे देवताओं की रॉयल्टी थी ऐसी कभी नहीं रही। रूहानी रॉयल्टी प्योरिटी की पर्सनालिटी याद है ना।
पांडवों को भी याद है, याद आ गया है ना, क्योंकि स्मृति तो आत्मा में है, पर जितना याद करते तो याद आ जाता। फिर मध्यकाल में आओ तो मध्यकाल द्वापर से लेकर आपके जो पूज्य चित्र बनाते हैं उन चित्रों की रॉयल्टी और पूजा की रॉयल्टी है ना, चित्रों की भी रॉयल्टी, जिस प्रकार से उनका स्वरूप, उनकी सजावट, उनका है ना, उनका पहनावा, जिस प्रकार से श्रृंगार रहता, वो भी कितना शोभनीक। और फिर बाबा कहते पूजा की विधि भी देखो, कितना विधिवत गायन पूजन होता, कीर्तन होता। तो बाबा कहते उन चित्रों की रॉयल्टी और पूजा की रॉयल्टी द्वापर से अभी तक किसी चित्र की है। धर्मात्माओं की भी पूजा होती है, महात्माओं की भी का भी गायन होता है, लेकिन बाबा कहते ऐसा गायन पूजन किसी का नहीं होता, ऐसा श्रृंगार, ऐसा विधिवत पूजन किसी का नहीं होता। चित्र तो बहुतों के हैं, लेकिन ऐसे विधि पूर्वक पूजा और किसी आत्माओं की है, चाहे धर्म पिताएं हैं, चाहे नेताएं हैं, चाहे अभिनेताएं हैं, क्योंकि आज तो वो समय आ गया जो नेताओं अभिनेताओं का भी पूजन होता है, लेकिन उस विधि से नहीं जैसा हमारा होता। चित्र तो सबके बनते, लेकिन चित्रों की रॉयल्टी और पूजा की रॉयल्टी किसी की देखी है? डबल फॉरेनर्स ने अपनी पूजा देखी है, है ना? बाबा डबल फॉरेनर्स को भी याद दिलाते कि इसी विधिवत पूजन गायन हमारा भी होता। तो बाबा कहते कि आपने देखा, याद किया, उस स्मृति स्वरूप में स्थित हुए। आप लोगों ने देखी है या सिर्फ सुना है? हाँ, कभी मंदिर जाकर देखा है कैसे हमारे चित्रों का श्रृंगार होता, कैसे उनका पूजन होता? ऐसे विधि पूर्वक पूजा और चित्रों की चमक, रूहानियत और किसकी भी नहीं हुई है, ना होगी। क्यों? क्योंकि प्योरिटी की रॉयल्टी है, है ना। भले चित्रों में दिखा रहे हैं, लेकिन यादगार किसका है? प्योरिटी की रॉयल्टी का यादगार है। तो इसलिए वो जो शोभा है वो भी न्यारी है। प्योरिटी की पर्सनालिटी है। अच्छा, देख लिया अपनी पूजा? हाँ, बाबा तो जैसे पूरा त्रिकालदर्शी बनाकर चक्कर लगवा देते। मुरली सुनते सुनते ही बुद्धि कैसे सैर कराती है, सब कुछ देखाई, अनादि आदि काल मध्य सब कुछ बाबा ने दिखा दिया। तो बाबा कहते देख लिए अपनी पूजा, नहीं देखी हो तो देख लेना। अभी लास्ट में संगम युग पर आओ तो संगम पर भी सारे विश्व के अंदर प्योरिटी की रॉयल्टी ब्राह्मण जीवन का आधार है।
प्योरिटी नहीं तो प्रभु प्यार का अनुभव भी नहीं। सुना, बाबा हमसे बहुत प्यार करते हैं, लेकिन अगर पवित्रता नहीं हमारे अंदर तो हम बाबा के प्यार को अनुभव भी नहीं कर सकते। जैसे जंक लगी हुई कील चुंबक को आकर्षण नहीं कर पाती, ऐसे ही हमें भी बाबा का आकर्षण, बाबा का स्नेह अनुभव नहीं होता, क्योंकि इम्प्योरिटी के जंक है। सर्व परमात्म प्राप्तियों का भी अनुभव नहीं है ना। तो प्योरिटी के आधार से ही ब्राह्मण जीवन माना क्या? सर्व प्राप्तियों की जीवन, अतीन्द्रिय सुखों के जीवन, परमात्मा स्नेह के अनुभव की जीवन। और ये सर, सर्व अनुभवों का आधार क्या है? प्योरिटी की रॉयल्टी। ब्राह्मण जीवन की पर्सनालिटी प्योरिटी है और प्योरिटी ही रूहानी रॉयल्टी है। तो आदि अनादि आदि मध्य और अंत सारे कल्प में ये रूहानी रॉयल्टी चलती रहती है। और इस कल्प का आधार भी क्या है? अभी ब्राह्मण जन्म में प्योरिटी की रॉयल्टी। इसलिए सारे कल्प में जो जितना हम अभी प्योरिटी की रॉयल्टी को धारण करेंगे ना, उतना सारे कल्प में हमारी प्योरिटी की रॉयल्टी जो है वो स्थायी बन जाएगी। तो अपने आप को देखो, बाबा कहते हैं अपनी चेकिंग खुद ही करो। दर्पण तो आप सबके पास है ना, ज्ञान दर्पण है, दर्पण है, देख सकते हो तो देखो हमारे अंदर प्योरिटी की रॉयल्टी कितने परसेंट में है। हमारे चेहरे से प्योरिटी की झलक दिखाई देती है, है ना। अब चेहरे से प्योरिटी की झलक दिखाई देती है नहीं, उसको देखने के लिए भी तीसरा नेत्र चाहिए। चलन में प्योरिटी की फलक दिखाई देती है, जितना जिम्मेवार उतना हल्का, है ना। बहुत बैलेंस चलन होती, फलक से चलते, सब कुछ करते हल्के रहते। फलक अर्थात नशा, चलन में वो फलक अर्थात रूहानी नशा दिखाई देता है ना। सब कुछ करते जैसे करावन हार करा रहा है, हम तो जैसे मौज मना रहे हैं, ये अनुभव होता है। देख लिया अपने को, देखने में कितना समय लगता है, तो अपनी चेकिंग कर ली, दर्पण में देख लिया कैसा है मेरा चेहरा, कैसी है मेरी चलन। बाबा कहते कितना समय लगा चेक करने में, सेकंड ना। तो सभी ने देखा अपने को, देखा ना, सब अपनी अपनी रिजल्ट चेक करके रखना।
अब बाबा कुमारियों से बात कर रहे हैं, कुमारियों को पूछ रहे हैं, झलक फलक है? अच्छा है, सभी उठो, खड़े हो जाओ। कुमारियाँ लाल पट्टा लगाकर बैठी हैं जिस पर लिखा है एक व्रता, है ना, एक व्रता, एक बाबा की होली, है ना, सुंदर लगता है ना। एक व्रता का अर्थ है प्योरिटी की रॉयल्टी है। एक व्रता कहो, प्योरिटी की रॉयल्टी कहो। जब एक बाबा एक बाबा है तो उस एक बाबा तो पवित्रता का सागर है। तो जब हम एक व्रता है तो हमारे अंदर क्या धारणा नजर आएगी? प्योरिटी की रॉयल्टी। तो एक व्रता का पाठ पक्का कर लिया है, वहाँ जाकर कच्चा नहीं कर लेना है ना। मधुबन में एक व्रता और फिर वहाँ गए तो प्रतिज्ञा ढीली हो जाए, ऐसा नहीं। और कुमार ग्रुप उठो, कुमारों का ग्रुप भी अच्छा है। कुमारों ने दिल में प्रतिज्ञा का पट्टा बांध लिया है। कुमारियों ने तो लाल पट्टा वैसे भी लगा लिया, कुमारों का बाबा कहते दिल में प्रतिज्ञा का पट्टा बांध लिया पक्का। इन्होंने कुमारों ने तो कुमारों कुमारियों ने तो बाहर से भी बांध लिया, कुमारों ने दिल में प्रतिज्ञा का पट्टा बांधा। प्रतिज्ञा का पट्टा बांधा है कि सदा अर्थात निरंतर प्योरिटी की पर्सनालिटी में रहने वाले कुमार हैं। ऐसे हैं, हाँ, निरंतर प्योरिटी की पर्सनालिटी में रहने वाले हैं। बोलो जी हाँ। बाबा कहते हाँ, बाबा देखो बोलना भी सिखाते, उत्तर भी देना सिखाते, जी हाँ, हाँ जी का पाठ भी बाबा पक्का करवाते। जी, जी ना जी या हाँ जी <laughs> पहले ही बाबा ने बता दिया कि हाँ जी करना है। या वहाँ जाकर पत्र लिखेंगे थोड़ा थोड़ा ढीला हो गया, ऐसे नहीं करना। जब तक ब्राह्मण जीवन में जीना है तब तक संपूर्ण पवित्र रहना है। कब तक जीना है, है ना, <laughs> जब तक ब्राह्मण सो देवता ना बन जाए, तो जब तक सतयुग ना आ जाए तब तक पवित्रता की प्रतिज्ञा पर पक्का रहना है। फिर तो पवित्रता नेचुरल संस्कार रूप में हो जाएगी। ऐसा वायदा है, पक्का वायदा है तो हाथ हिलाओ। टीवी में आपके फोटो निकल रहे हैं। हाँ बाबा फिर कहते कि देखो ऐसे नहीं कि आज प्रतिज्ञा करिए कल पलट लिए, क्योंकि बाबा तो पूरी वीडियो बना कर रखते हैं जब प्रतिज्ञा कर रहे बच्चे। जो ढीला होगा ना उसको ये चित्र भेजेंगे, इसलिए ढीला नहीं होना, पक्का रहना है ना, क्योंकि फिर से स्मृति दिलाने के लिए, बेहोशी से निकालने के लिए बाबा कहते फिर ये चित्र आपको भेजेंगे। हाँ पक्के हैं, पांडव तो पक्के होते हैं, पक्के पांडव, बहुत अच्छा।
अब बाबा कहते प्योरिटी की वृत्ति क्या है? देखो बाबा ने प्योरिटी का चेहरा, चलन का वर्णन किया। चलन में झलक फलक नशा हो, जितना जिम्मेवारी उतना नशा भी, है ना। अब बाबा कहते प्योरिटी की वृत्ति क्या है? जब प्योरिटी की रॉयल्टी है तो हमारी वृत्ति कैसे होगी? शुभ भावना, शुभ कामना। सब कुछ देखते कभी भी हमारी भावना मैली नहीं होती, क्योंकि अंदर सिर्फ प्योरिटी है। तो प्योरिटी के आधार से जो भी जैसा भी हो उसके प्रति सदा शुभ भावना, शुभ कामना। कोई कैसा भी हो लेकिन पवित्र वृत्ति अर्थात शुभ भावना, शुभ कामना, और पवित्र दृष्टि अर्थात सदा हर एक को आत्मिक रूप में देखना व फरिश्ता रूप में देखना। तो पवित्र वृत्ति अर्थात शुभ भावना, शुभ कामना, पवित्र दृष्टि माना देह ना दिखाई दे, देखते हुए आत्मा दिखाई दे, चमकता सितारा, और फरिश्ता दिखाई दे। हर एक को देखते ना फरिश्ता स्वरूप दिखे, चमकता सितारा दिखे, देह दिखे ही नहीं। तो वृत्ति, दृष्टि और तीसरा क्या है? कृति, अर्थात कर्म में प्योरिटी, अर्थात तो कर्म में भी सदा हर आत्मा को सुख देना और सुख लेना। तो बाबा ने दृष्टि, वृत्ति और कृति तीनों के लिए बताया। वृत्ति शुभ भावना, शुभ कामना, दृष्टि आत्मिक दृष्टि या फरिश्ते के रूप में देखना, और कर्म में सुख देना, सुख लेना सदा। ये है प्योरिटी की निशानी। वृत्ति, दृष्टि और कृति दोनों में ये धारणा हो, तीनों में ये धारणा हो। कोई क्या भी करता है, दुख भी देता है, इंसल्ट भी करता है, लेकिन हमारा कर्तव्य क्या है? अब देखो, जब हम कह रहे हैं दुख देता है, इंसल्ट करता है, तो इसका मतलब ऐसा नहीं है कि हमें समझ नहीं है कौन क्या देता है, लेकिन वो क्या देता है उसको समझते हुए भी मुझे उससे भी ऊंची समझ है, मैं कौन हूँ, मैं किसका हूँ। तो मुझे क्या लेना है? मैं सुख के सागर की संतान हूँ, तो वो जो भी ले वो मुझे नहीं, वो जो दे रहा है वो मुझे नहीं लेना, मुझे तो वो लेना है जो मेरा बाबा देता है, सुख लेना है। और मुझे देना भी क्या है? जिस चीज़ से बाबा मेरी झोली भरते हैं, सुख। तो हमें सुख देना है, सुख लेना है। पता है वो दुख दे रहा है, इंसल्ट कर रहा है, लेकिन मुझे वो लेना नहीं और मुझे उसका बराबर देना भी नहीं।
तो बाबा कहते हैं कोई क्या भी करता है, दुख भी देता है, इंसल्ट भी करता है, लेकिन हमारा कर्तव्य क्या है? क्या दुख देने वाले को Follow करना है या बाप दादा को Follow करना है? है ना? कितना सिंपल, बाबा कितने सहज रीति से बता देते। चलो वो जो भी कर रहा है, पर आपको उसको Follow करना है या आपको बाप दादा को Follow करना है? है ना? हमें बाबा ने डायरेक्शन क्या दिया? Follow फादर है ना। तो ब्रह्मा बाप ने दुख दिया व सुख दिया? सुख दिया ना। किसको दिया सुख? हर एक को दिया। किसी ने कुछ भी दिया, ब्रह्मा बाप ने सदा सुख दिया। तो हमें भी Follow फादर कर सुख देना है। तो आप मास्टर ब्रह्मा अर्थात ब्राह्मण आत्माओं को क्या करना है? कोई दुख देवे तो आप क्या करेंगे? दुख देंगे? नहीं देंगे? हाँ, बहुत दुख देवे तो <laughs> अब बाबा बच्चों को थोड़ा, है ना, जैसे बाबा साकार में क्या करते थे, कहते थे इतनी मिर्ची खाएगी, इतना पानी पिएगी, है ना, फिर ऐसे ताली बजाते थे तो डरते या नहीं देखते थे। ऐसे बाबा अभी भी पूछ रहे हैं, कोई दुख देवे तो आप क्या करेंगे? दुख देंगे? हाँ, नहीं देंगे। बाबा पूछते बहुत दुख देवे तो क्या करेंगे? <laughs> बहुत गाली देवे, बहुत इंसल्ट करे तो थोड़ा तो फील करेंगे या नहीं, है ना? बाबा देखो कितने युक्ति से पूछ रहे, थोड़ा फीलिंग तो आएगी ना। कुमारियाँ फील करेंगी? हाँ, तो कहते थोड़ा तो, तो Follow फादर। तो बाबा कहते Follow फादर। बाबा ने कोई कितना भी कुछ देते, बाबा ने सदा सुख दिया, कभी दुख न लिया न दिया। तो बाबा कहते तुम्हें Follow फादर करना, वो क्या दे रहा है, कितना दे रहा है, उससे हमें हमारा कोई लेना देना नहीं, क्योंकि हम क्या लेंगे और क्या देंगे वो तो मुझे बाबा के समान चलना है ना, मुझे किसी और को देखना ही नहीं। वो जो भी दे, जितना भी दे, मुझे ना उससे वो लेना है, ना मुझे उसका इक्वल देना है। मुझे तो वो देना है जो बाबा ने दिया, वो लेना है जो बाबा ने लिया। ये सोचो मेरा कर्तव्य क्या है, उसका कर्तव्य देख अपना कर्तव्य नहीं भूलो। देखो वो अपना कर्तव्य नहीं भूल रहा ना, वो तो अपना दुख देने का कर्तव्य पूरा पक्का निभा रहा है, तो आप उसका कर्तव्य देखकर अपना क्यों भूल रहे हैं? वो गाली दे रहा है, आप सहनशील देव, सहनशील देव बन जाओ, है ना। हम सहनशील देवी और सहनशील देव बन जाए। और सहनशीलता का चित्र क्या है? कोई पत्थर भी मारे तो आम का पेड़ तो आम ही देगा, तो हम वो दें जो हमारे पास है। और हमारे पास क्या है? वो खजाना जिससे बाबा ने मेरी झोली भरी है।
आपकी सहनशीलता से गाली देने वाले भी आपको गले लगाएंगे, है ना। कितनी देर कोई पत्थर फेंकेगा जब पेड़ आम ही देता जाए, तो वो भी अल्टीमेटली गले लगाएंगे। सहनशीलता में इतनी शक्ति है, लेकिन थोड़ा समय सहन करना पड़ता है। ऐसे नहीं एक ही बार में आपने सहा तो वो गले लगा लेंगे, कुछ टाइम लगता है। तो सहनशीलता के देव व देवियां हो ना हो, बाबा पूछ रहे हैं। सदा यही स्मृति रखो, मैं सहनशील का देवता हूँ, मैं सहनशीलता की देवी हूँ। तो देवता अर्थात देने वाला दाता। कोई गाली देता है, रिस्पेक्ट नहीं करता है तो किचड़ा है ना कि अच्छी चीज़ है। बाबा पूछ रहे हैं, कोई देखो बाबा दादी हमेशा कहते थे, कोई सड़ा हुआ फल देगा तो खा लोगे क्या? नहीं। कोई गाली दे रहा है तो वो क्या कोई अच्छी चीज़ दे रहा है? तो जब कोई किचड़ा दे रहा है तो किचड़े को कौन स्वीकार करता है? तो आप लेते क्यों हो? किचड़ा लिया जाता है क्या? कोई आपको किचड़ा देवे तो आप लेंगे, है ना? तो जब जिस्मानी किचड़ा नहीं लेंगे, लेंगे तो गाली इंसल्ट की रूहानी किचड़ा ही तो है, उसको क्यों ले लिया? नहीं लेंगे ना। तो रिस्पेक्ट नहीं करता, इंसल्ट करता, गाली देता, आपको डिस्टर्ब करता, तो ये क्या है? अच्छी चीज़ें हैं। फिर आप लेते क्यों हो? हाँ, जब अच्छी चीज़ नहीं तो इतना भी अक्ल नहीं कि कोई बुरी चीज़ दे तो लेनी नहीं है। थोड़ा थोड़ा तो ले लेते हो, पीछे सोचते हो नहीं लेना था। बाबा ये हमारा चार्ट बता रहे हैं। तो अभी लेना नहीं, कोई कुछ भी दे, आपके, आपके पास फुल चॉइस है, मुझे क्या लेना है क्या नहीं लेना। लेना अर्थात मन में धारण करना, फील करना। लेना माना क्या? अगर मन में धारण किया, फीलिंग में आए तो ले लिया, भले कहेंगे नहीं मैंने नहीं लिया, ले लिया ना, फीलिंग में आया, संकल्प चल रहे हैं, वर्णन कर रहे हैं, तो माना ले लिया ना किचड़ा। तो अपने अनादिकाल, आदिकाल, मध्यकाल, संगम काल, सारे कल्प की प्योरिटी की रॉयल्टी पर्सनालिटी याद करो। और ऐसी प्योरिटी की पर्सनालिटी वाले सिर्फ सुख देते, सुख लेते। अपनी प्योरिटी की पर्सनालिटी और उस पर्सनालिटी से जो वृत्ति, दृष्टि, कृति होने चाहिए उस पर अचल अडोल रहो। अपनी वृत्ति, दृष्टि और कृति की धारणा पक्की करो।
कोई क्या भी करे, आपकी पर्सनालिटी को कोई छीन नहीं सकता, है ना? वो तो आपकी अपनी चीज़ है। कोई आपको कुछ दे या ना दे, लेकिन आपकी अपनी चीज़ कोई ना छीन ले, इसका तो ध्यान रखना है। ये रूहानी नशा है ना कि प्योरिटी मेरी अपनी चीज़ है, कोई छीन नहीं सकता। शुभ भावना, शुभ कामना रखना, आत्मिक दृष्टि रखना, सुख देना, सुख लेना, ये मेरी अपनी पर्सनालिटी है, इसको कोई मुझसे छीन नहीं सकता। और डबल फॉरेनर्स को तो डबल नशा है ना, डबल नशा है ना, डबल शब्द है तो डबल नशा भी है। सब बात का डबल नशा, प्योरिटी का भी डबल नशा, सहनशील देवी देवता बनने का भी डबल नशा है ना। डबल सिर्फ अमर रहना है। बाबा कहते हैं नशा भी है, धारणा भी है, लेकिन कभी-कभी की नहीं, सदा की हो, अमर रहना है। अमर भव का वरदान कभी नहीं भूलना। अच्छा, जो प्रवृत्ति वाले हैं अर्थात युगल, हाँ वैसे तो सिंगल रहते हैं, कहने में युगल आता है, वो उठो, खड़े हो जाओ। हाँ युगल तो बहुत है, कुमार कुमारियाँ तो थोड़े हैं, कुमारों से भी युगल बहुत है। तो युगल मूर्त बाप दादा ने आप सबको प्रवृत्ति में रहने के लिए डायरेक्शन क्यों दिया है? क्योंकि वैसे तो जो बाबा के बन गए उनको तो इस बात से कोई अंतर नहीं पड़ता कि प्रवृत्ति में रहें या ना रहें, क्योंकि अब तो बाप और आप ही युगल हैं। लेकिन फिर भी डायरेक्शन प्रमाण हम रहते हैं युगल स्वरूप में, प्रवृत्ति में। क्यों ऐसा डायरेक्शन क्यों मिला है, कभी सोचा? इसलिए नहीं कि अरे इनको दुख होगा अलग कर दिया तो, या अटैचमेंट कैसे छूटे, इस वजह से नहीं, नहीं तो फिर पवित्र युगल बनेंगे ही कैसे। लेकिन क्यों ये डायरेक्शन मिला है कि प्रवृत्ति में रहो इकट्ठे? तो आपको युगल रहने की छुट्टी क्यों दी है, प्रवृत्ति में रहने की छुट्टी क्यों दी है, जानते हो? इस राज को जानते हो? क्योंकि युगल रूप में रहते इन महामंडलेश्वरों को पाँव में झुकाना है। क्योंकि सबसे बड़ी संन्यास धर्म की बात क्या है कि साथ रहते पवित्र नहीं रह सकते, वो कहते हैं। आग कपास साथ रहे तो आग ज़रूर लगेगी कहते हैं। तो बाबा कहते हैं उनकी इस बात को झुटलाना है, इसीलिए इकट्ठे रहने की छुट्टी मिली है। तो इतनी हिम्मत है, बाबा कहते हैं इतनी हिम्मत कि चैलेंज कर सके। वो लोग कहते हैं कि साथ रहते पवित्र रहना मुश्किल है, और आप क्या कहते हो? हाँ, वो तो कहते हैं मुश्किल है, आप क्या कहते हो? आप भी मुश्किल है कहते हो या सहज है? बहुत सहज है।
है ना? क्या कहते हैं युगल? बोलो भाई, बहुत सहज है। पक्का है या कभी इसी कभी लेजी? <laughs> कभी ढीले तो नहीं हो जाते। इसलिए बाप दादा ने ड्रामा अनुसार आप सबको दुनिया के आगे, विश्व के आगे एग्जाम्पल बनाया है। किसने बनाया? बाप दादा ने एग्जाम्पल बनाया है चैलेंज करने के लिए। तो प्रवृत्ति में रहते हुए निवृत्त, अपवित्रता से निवृत्त रह सकते हो। अपवित्रता लेश मात्र भी छुए नहीं, अपवित्रता से निवृत्त। तो चैलेंज करने वाले हो ना, सभी चैलेंज करने वाले हो। थोड़ा थोड़ा डरते तो नहीं हो, चैलेंज तो करें लेकिन पता नहीं क्या हो। स्व पर निश्चय है ना, या चैलेंज करने से डरते हो? तो चैलेंज करो विश्व को, क्योंकि नई बात यही है कि साथ रहते भी स्वप्न मात्र भी अपवित्रता का संकल्प नहीं आए। यही संगम युग के ब्राह्मण जीवन की विशेषता है, है ना। ब्राह्मण जीवन की नवीनता, रॉयल्टी, विशेषता यही है। तो ऐसे विश्व के शोकेस में आप एग्जाम्पल हो, सैम्पल कहो, एग्जाम्पल कहो, आप ही हो। आपको देख करके सब में ताकत आएगी, हम भी बन सकते हैं, क्योंकि अपने सामने एक प्रत्यक्ष प्रमाण देखते हैं तो ताकत आती है कि हम क्यों नहीं कर सकते। ठीक है ना? शक्तियाँ ठीक है, हाँ पक्के हो ना? कच्चे पक्के तो नहीं हो कि चैलेंज कर दे फिर इज्जत रखनी है ना? नहीं, पक्के हैं ना। बाप दादा भी आपको देख करके खुश है, मुबारक हो। देखो कितने हैं, है ना, कितने हैं, देखो कितने युगल बाबा के, पवित्र युगल, बहुत अच्छे। अब बाकी रही टीचर्स। टीचर्स के बिना तो गति नहीं है। टीचर्स उठो, अच्छा पांडव भी अच्छे अच्छे हैं, है ना। टीचर्स, पांडव भी और बहनें भी सब अच्छे। वाह। टीचर्स की विशेषता है कि हर टीचर के फीचर से फ्यूचर दिखाई दे। टीचर्स के फीचर्स देख के निश्चय हो जाए, अगर ये ऐसे बने हैं तो सतयुग तो आना ही आना है। निश्चय हो जाए कि कल आया कि आया, नई दुनिया आई कि आई। या हर एक टीचर के फीचर्स से फरिश्ता स्वरूप दिखाई दे। ऐसे टीचर्स हो ना कि सिर्फ सुनाने वाले टीचर्स हो, कि फीचर्स से फ्यूचर दिखाने वाले, फीचर्स से फरिश्ता स्वरूप का साक्षात्कार कराने वाले हो। आप फरिश्तों को देखकर और भी फरिश्ते बन जाएं। देखो कितने टीचर्स हैं, फॉरेन ग्रुप में टीचर्स बहुत हैं। अभी तो थोड़े आए हैं, जो नहीं आए उनको भी बाप दादा याद कर रहे हैं।
अच्छा है। कभी अभी टीचर्स मिल करके ये प्लान बनाओ कि अपने चलन और चेहरे से बाप को प्रत्यक्ष कैसे करें, क्योंकि बाबा ने तो टीचर्स को ऐसा बनाया कि विश्व की स्टेज पर प्रत्यक्ष हो गए। अब बाबा को कैसे प्रत्यक्ष करें वो प्लान हम बच्चों को बनाना है। दुनिया वाले कहते हैं परमात्मा सर्वव्यापी है और आप कहते हो नहीं है, लेकिन बाप दादा कहते हैं कि अभी समय सभी समय प्रमाण हर टीचर में बाप प्रत्यक्ष दिखाई दे तो सर्वव्यापी दिखाई देगा ना। आप पता चला ये सर्वव्यापी की बात कहाँ से उठी? क्योंकि जैसे जैसे बच्चे अपने संपूर्ण स्वरूप में स्थित हो जाते तो बच्चे कैसे बन जाते? बाप समान। तो हर बच्चे में बाप की झलक फलक नजर आती। तो फिर हर एक देखेंगे तो कहेंगे जहाँ देखो तू ही तू है, जिसको देखें उसमें बाप ही दिखाई दे। आत्मा परमात्मा के आगे छिप जाए, है ना। कोई देखे तो आत्मा भी ना दिखाई दे, बाबा दिखाई दे। प्रेम का सागर, ज्ञान का सागर, वही वही जो झलक फलक है बाबा की वो दिखाई दे और परमात्मा ही दिखाई दे। ये हो सकता है। अच्छा, इसकी डेट क्या? बाबा कहते प्लान माना डेट होनी चाहिए। अगर डेट नहीं है तो वो प्लान नहीं है। डेट तो फिक्स होनी चाहिए ना। तो डेट कौन सी है इसकी? सभी आज सोचना कितना समय चाहिए। हाँ, आप अब से चालू करेंगे, चालू करेंगे अच्छी हिम्मत है, लेकिन कितना समय चाहिए? चालू तो करेंगे पर संपूर्ण कब बनेंगे वो डेट बाबा को चाहिए। 2002 तो चल रहा है, अभी 2000 कब तक चाहिए? 2000 व्हाट. अभी देखो 2024 आ गया, तो अभी भी डेट फिक्स नहीं करेंगे तो कब बनेंगे? तो टीचर्स को यही अटेंशन रखना है कि बस अभी बाप के अंदर मैं समाई हुई दिखाई दूँ, बाप इमर्ज रूप में और मैं बाबा के अंदर समाई हुई दिखाई दूँ, है ना। वो तो तब होगा जब मैं और मेरा सारा मर्ज करके, है ना, मैं आत्मा भी नहीं, बस एक बाबा, मेरा बाबा ही रह जाए, तब देखने वाले को भी बस बाबा दिखाई देगा, मेरे द्वारा बाप दिखाई दे। प्लान बनाएंगे ना, डबल विदेशी मीटिंग करने में तो होशियार हैं, अभी ये मीटिंग करना, इस मीटिंग के बिना जाना नहीं कि कैसे हम एक एक से बाप दिखाई दे।
अभी ब्रह्मा कुमारियाँ दिखाई देती हैं, ब्रह्मा कुमारियाँ बहुत अच्छी हैं, लेकिन इनका बाबा कितना अच्छा है वो भी तो देखे ना। हाँ, बाबा कहते आप अच्छे हो ये दुनिया को पता चला, बाप का पता ही नहीं चला, तो ये तो ठीक नहीं है ना। अभी बाबा की प्रत्यक्षता तो जल्द से जल्द होनी है। अभी तो विश्व परिवर्तन होगा ना, तो डबल विदेशी इस प्लान को प्रैक्टिकल शुरू करेंगे ना, करेंगे? हाँ पक्का। अच्छा, तो आपकी दादी है ना, उसकी आशा पूर्ण हो जाएगी। <laughs> कौन है डबल विदेशियों की दादी? जानकी दादी जी, ठीक है ना। अच्छा देखो, डबल विदेशी कितने सेवाधारी हो, आपके कारण सबको याद प्यार मिल रहा है। बाप दादा को भी डबल विदेशियों से ज़्यादा तो नहीं कहेंगे, लेकिन स्पेशल प्यार है। ज़्यादा कम प्यार तो बाबा करते नहीं, लेकिन विशेष प्यार है। क्यों प्यार है? क्योंकि डबल विदेशी आत्माओं जो सेवा के निमित्त बन गए हैं, वो विश्व के कोने-कोने में बाप का संदेश पहुंचाने के निमित्त बने हुए। देखो, यज्ञ तो भारत से शुरू हुआ, लेकिन पूरे आज विश्व में जो वर्ल्ड यूनिवर्सिटी बनी है, तो डबल विदेशियों ने ही वो पुरुषार्थ किया कि विश्व के कोने-कोने तक बाबा का संदेश पहुंचे, नहीं तो विदेश की आत्माएं चारों ओर की प्यासी रह जाती। अभी बाप को उलहना तो नहीं मिलेगा ना कि भारत में आए, विदेश में क्यों नहीं संदेश दिया। तो बाप का उलहना पूरा करने के निमित्त बने। और जनक को तो उमंग बहुत है, जानकी दादी जी को, कोई देश रह नहीं जावे, अच्छा है। बाप का उलहना तो पूरा करेंगे ना, क्योंकि बाबा कहते कोई मुझे उलहना ना दे अंत में कि भारत में आए और हमें वंचित कर दिया। लेकिन आप कौन? जानकी दादी जी साथियों को थकाती बहुत हो, क्योंकि ज़रूर है कि सेवा का उमंग उत्साह जिनको होता वो ना खुद थकते ना दूसरे को थकने देते, अथक सेवाधारी बनते भी बनाते भी। थकाती हो ना, जयंती थकाती नहीं है। <laughs> जयंती दीदी से बाबा पूछ रहे हैं। लेकिन इस थकावट में भी मौत समाई हुई है, क्योंकि जितनी सेवा उतनी कमाई है। पहले लगता है कि ये बार बार क्या है, लेकिन जब भाषण करके दुआएं ले आते हैं ना, तो चेहरा बदल जाता है, है ना। सेवा करने से पहले भले कभी लगेगा भी इतना किया अभी और थक गए हैं, लेकिन जब फिर सेवा होती है तो लगता है ये नहीं करते तो ऐसा फील नहीं होता जैसा हो रहा है, क्योंकि दुआओं का जो अनुभव होता वो तो बिल्कुल उड़ा देता है।
अच्छा है, दोनों दादियों में उमंग उत्साह बढ़ाने की विशेषता है, प्रकाशमणि दादी जी में भी और जानकी दादी जी में भी। ये शांत करके बैठ नहीं सकते। <laughs> सेवा अभी रही हुई तो है ना, और दादियों की ही कमाल है, क्योंकि जो पहला कदम बढ़ाता उसी की कमाल है, जो इतनी सेवा हुई। बाकी तो सब साथी सहयोगी बनते, लेकिन दादियाँ ही आराम नहीं करती, अथक सेवाधारी बनती, इसलिए तो इतना विस्तार वृद्धि हुई यज्ञ की। अगर नक्शा लेके देखो, चाहे भारत में चाहे विदेश में, अगर नक्शे में एक एक स्थान पर राइट लगाते जाओ तो दिखाई देंगे कि अभी भी रहे हुए हैं। कई स्थान ऐसे अभी भी हैं जहाँ सेवा नहीं हुआ, अभी भी बहुत स्थान है। इसलिए बाप दादा खुश भी होते हैं और कहते भी हैं ज़्यादा नहीं थकाओ। आप जब आप सब सेवा में खुश हो ना, बाबा पूछते हैं ना, इसलिए बाप दादा खुश भी होते हैं। अभी ये कुमारियाँ भी तो टीचर बनेंगे ना, <laughs> कुमारियों की सभा है तो बाबा कहते कुमारियाँ भी जल्दी जल्दी टीचर बन जाए। जो टीचर है वो तो है ही, लेकिन जो टीचर नहीं है वो टीचर बन के कोई ना कोई सेंटर संभालेंगी ना। टीचर बनना माना सेंटर संभालना, संभाल करने आए तब टीचर है ना, सिर्फ भाषण नहीं। हैंड्स बनेंगी ना। डबल विदेशी बच्चों को दोनों काम करने का अभ्यास तो है ही, क्योंकि वहाँ तो कोई सहयोग के लिए भी बहुत कम होते, तो सारी संभाल करना, जिम्मेवारी उठाना, ये अनुभव डबल विदेशियों को बहुत जल्दी होता। जॉब भी करते हैं, सेंटर भी संभालते हैं, इसलिए बाप दादा डबल मुबारक भी देते हैं। अच्छा, अब विदेश की मुख्य टीचर बहनों से बाबा के महावाक्य, सभी ने सेवा के प्लान अच्छे अच्छे बनाए हैं, क्योंकि सेवा समाप्त हो तब आपका राज्य आए, है ना। ये अक्ल जिसको होती वो तो सोचते हैं कि तीव्र गति से सेवा कर, विहंग मार्ग की सेवा कर, हर एक को बाबा का परिचय दे दे। तो सेवा का साधन भी आवश्यक है, लेकिन मनसा भी हो वाचा भी हो, साथ साथ हो, है ना। वाचा के सिर्फ साधन नहीं बनाने, मनसा भी वाचा भी, क्योंकि ती तलवार में जौहर तो योग से ही भरता है। सेवा और स्वोन्नति दोनों ही साथ हो, तो याद से अपनी भी कमाई करते रहें और अन्य की भी सेवा करते रहें। ऐसी सेवा सफलता को समीप लाती है, क्योंकि जितना सेवाधारी शक्तिशाली है उतनी सेवा में भी शक्ति है।
तो सेवा के निमित्त तो हो ही, और सभी अपने अपने स्थान पर सेवा तो अच्छी कर ही रहे हो, बाकी अभी जो काम दिया है उसका प्लान बनाओ, है ना, प्रत्यक्षता का। उसके लिए क्या क्या स्वयं में व सेवा में वृद्धि चाहिए, एडिशन चाहिए, वो प्लान बनाओ, है ना। सेवा जिस रिवाजी रीति से हो रही है उससे क्या ऐसा भिन्न करें, क्या विस्तार करें सेवा में, जो हर एक आत्मा तक बाप का संदेश एक्यूरेट पहुंचे और बाप को पहचाने। बाकी बाप दादा सेवाधारियों को देख करके खुश तो होते ही हैं। सभी अच्छे सेवा केंद्र उन्नति को पा रहे हैं ना, उन्नति को पा रहे हैं माना अच्छे सेवा केंद्र है, उन्नति है ना, अच्छा है, अच्छा हो रहा है ना, बाबा के सेवा केंद्र है। अगर अच्छे हैं, कायदे से चलते हैं तो उन्नति ना हो ऐसा हो नहीं सकता। हो रहा है और होता रहेगा। अभी सिर्फ जो अलग-अलग बिखरे हुए हैं उनके संगठन करके उनको पक्का करो, प्रैक्टिकल सबूत सबके आगे दिखाओ। चाहे कोई भी सेवा कर रहे हो, भिन्न भिन्न प्लान बनाते हो, कर भी रहे हो, अच्छे चल भी रहे हो, अभी उन सभी का ग्रुप एक सामने लाओ, है ना। सेवा होती है, कईयों की सेवा होती है, लेकिन वो गुलदस्ता जैसे अलग-अलग फूल खिला दिए, पर गुलदस्ता बनाकर बाबा के सामने लाए या संगठन तैयार करें, बाबा कह रहे हैं। तो सेवा का सबूत सारे ब्राह्मण परिवार के सामने आ जाए, फिर ब्राह्मण परिवार भी देखेंगे, अच्छा इतनी आत्माओं की सेवा हुई है और ये गुलदस्ता तैयार करके लाए हैं, ठीक है ना। बाकी सभी अच्छे हो, अच्छे ते अच्छे हो। अच्छा, चारों ओर के अति स्नेही, अति समीप, सदा आदिकाल से अब तक रॉयल्टी के अधिकारी, सदा अपने चेहरे और चलन से प्योरिटी की झलक दिखाने वाले, सदा स्वयं को सेवा और याद में तीव्र पुरुषार्थ द्वारा नंबर वन बनाने वाले, सदा बाप के समान सर्वशक्ति सर्वगुण संपन्न स्वरूप में रहने वाले, ऐसे सर्व तरफ के हर एक बच्चे को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। ऐसा बनाने वाले मीठे प्यारे बाबा को भी हम बच्चों का याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। ओम शांति। वरदान है तीन स्मृतियों के तिलक द्वारा श्रेष्ठ स्थिति बनाने वाले अचल अडोल भव। बाबा कहते बाप दादा ने सभी बच्चों को तीन स्मृतियों का तिलक दिया है। एक स्व की स्मृति, फिर बाप की स्मृति और श्रेष्ठ कर्म के लिए ड्रामा की स्मृति।
जिन्हें ये तीन स्मृतियाँ सदा हैं उनकी स्थिति भी श्रेष्ठ है, क्योंकि स्मृति से स्थिति का कनेक्शन है। जब तीनों स्मृतियाँ, मैं कौन, मेरा पिता कौन और नथिंग न्यू, ये तीनों बातें याद रहती तो आत्मा की स्थिति भी कैसी होती है? श्रेष्ठ, अचल, अडोल। आत्मा की स्मृति के साथ बाप की स्मृति और बाप के साथ ड्रामा की स्मृति अति आवश्यक है, क्योंकि कर्म में अगर ड्रामा का ज्ञान है तो नीचे ऊपर नहीं होंगे। जो भी भिन्न भिन्न परिस्थितियाँ आती हैं उसमें अचल अडोल रहेंगे। स्लोगन है, दृष्टि को अलौकिक, मन को शीतल और बुद्धि को रहम दिल बनाओ। समझा? दृष्टि को अलौकिक बनाओ। शरीर देखते भी शरीर नहीं, उसमें निवास करने वाली आत्मा दिखाई दे। मन को शीतल बनाओ। मन को शीतल तब बनेगा जब मन मनाभव होकर रहेंगे। मन में कोई भी पुरानी दुनिया के संकल्प नहीं, एक बाबा की याद, एक शांति सागर की शीतलता का अनुभव। और बुद्धि को रहम दिल बनाओ। बुद्धि रहम दिल कैसे बनती? जब याद रहता कि जो बाप का कर्तव्य सो मेरा कर्तव्य, तो बाप विश्व कल्याणकारी तो मैं भी विश्व कल्याणकारी। बाबा कहते ऐसा बनने वाले बच्चे बाप समान कहलाएंगे। अच्छा, आज के अव्यक्त इशारे सुनते हैं। 3 नवंबर 2024 के अव्यक्त इशारे। सेवा में निमित्त भाव ही सेवा की सफलता का आधार है। निराकारी, निर्विकारी और निरहंकारी, ये तीनों विशेषताएं निमित्त भाव से स्वतः ही आती हैं, है ना। निमित्त भाव कब आएगा? जब अपने को निराकारी आत्मा समझेंगे और कर्मों में निर्व-, निर्विकारी और वाणी में निरहंकारी रहे। और जब निमित्त भाव होता तो कर्मों में निर्विकारी रहते, स्थिति में निराकारी और वाणी में निरहंकारी स्वतः रहते। निमित्त भाव नहीं तो अनेक प्रकार का मैं और मेरापन सेवा को ढीला कर देता है, इसलिए ना मैं और ना मेरा। एक तरफ अति निर्माण वर्ल्ड सर्वेंट, दूसरे तरफ ज्ञान की अथॉरिटी। जहाँ निमित्त भाव, निर्माण भाव और बेहद का भाव है, वही सफलता है। ज्ञान की अथॉरिटी तो हम हैं ही, लेकिन वो ज्ञान की अथॉरिटी काम कब करेगी? जब हमारे अंदर झुकी हुई अवस्था, निमित्त भाव की अवस्था हो, जब हम निराकारी, निर्विकारी, निरहंकारी स्थिति में हो, तब सफलता स्वरूप बनते। अच्छा, आज विशेष भाई दूज का बाबा को भोग स्वीकार कराएंगे, तो सभी साढ़े सात बजे मुरली मंथन के लिए प्रस्तुत होंगे और फिर संगठन में प्यारे बाप दादा को भाई के संबंध से भाई दूज का भोग स्वीकार कराएंगे। ओम शांति।